तो पर जैसा कि आपको पता है कि जितने भी सारे नेट्वोग ऑपरेटर रिचाहे वो एडटल हो वोड़फोन हो आईडिया हो जी हो सारे अपने जो भी टैरिफ प्लान है जो भी रिचार्ट प्लान है उसे 40% महगा करने वाला है तो नए रिचार्च प्लान साकर कर इन सारे प्लान को सबस्क्राइब करें तो बैसे पहले हम बात करेंगे एड़ल के बड़ेवे रिचार्च प्लान के बारे में तो एड़ल का अभी का जो सबसे छोटा रिचार्च प्लान वो है 19 रुपे का और इसके हाँ ज्यादा छेट-छार नहीं करा गया है मतलब कि 19 रुपे के रिचार्च प्लान में हमें दो दिन का वैलिटी मिलेगा और इसमें हमें unlimited calls दिया जाता है और 1500 MB डाटा दिया जाता है तो इसमें किसी पर तरके का changes नहीं करा गया है मगर इससे बात का जो रिचार्च प्लान है जो कि 35 रुपे का हुआ करता था मतलब कि अभी जो रिचार्च प्लान साथ 35 रुपे का जिसमें हमें 28 रुपे का टॉक टाइम दिया जाता था और 100 MB का डाटा दिया जाता था उस रिचार्च प्लान को बढ़ा के कर दिया गया है अब 49 ता वो बढ़के हो चुका है 49 रुपीज का, अगला जो रिचार्च प्लान था, एर्टल का वो था 65 रुपीज का, जिसमें हमें वैलिटी दिया जाता था 28 डेस का, और इसमें हमें टॉक टाइम मिलता था 130 रुपीज का, और इसमें हमें जो डाटा मिलता था, वो हमें 200 MB का ड मिलेगा, तो अब बढ़ते हम अपने next रिचार्च के तरब, तो अगला जो रिचार्च है एर्टल का, जो कि था 129 रुपीज का, और इसमें हमें 28 डेस का वैलिटी मिलता था, और 129 के रिचार्च में हमें unlimited calling दिया जाता था, 300 SMS दिया जाता था, और 2 GB का डाटा दिया जात और इसमें आपको मिलेगा unlimited call और 300 SMS और 2 GB का डाटा, तो अगला जो दो रिचार्च प्लान है, जो कि अल्ट रिचार्च प्लान है, इन दोनों को मिटा दिया गया है, इन दोनों का हात्मा कर दिया गया है, और एक नया रिचार्च प्लान बना दिया गया है, तो मैं यहाँ पर बता दूँ, जो 169 का रिचार्च प्लान था और 199 का इन दोनों रिचार्च प्लान को अब हटा दिया जा रहा, मतलब कि कल से आप 169 और 199 का रिचार्च ने कर सकते, इसे बढ़ा कर दिया गया है 248 यानि कि 248 रुपे कर दिया गया है, और अगर आप 248 रुपे का रिच प्लान था वो था 249 रुपीज का जिसमें हमें 28 दिन का वेल्टी दिया जाता था और 249 में हमें अनलिमिटेड कोल्स और 100 SMS per day और 2 GB का डाटा दिया जाता था तो 249 वाला जो रिचार्च प्लान है वो बढ़के हो चुका है अब 298 रुपीज का और इसमें हमें 28 देज का वेल्टी मिलेगा जिसमें के अनलिमिटेड कोल्स दिया जाएगा 100 SMS per day दिया जाएगा और 2 GB डाटा हमें per day दिया जाएगा इसके अलावा बात करते हैं अगले रिचार्च प्लान की तो अगला जो रिचार्च प्लान है अटल में वो था 448 रुपीज का और ये जो रिचार्च प्लान है इसमें हमें वेल्टी मिलता था 84 देज का और इसमें हमें unlimited calls दिया जाता था 100 SMS per day दिया जाता था 1.5 GB data per day दिया जाता था तो 448 का जो रिचार्च प्लान है वो बढ़के हो चुका है अब 598 रुपीज का और 598 रुपीज के रिचार्च प्लान में हमें जो फिलाल वेल्टी मिलेगा वो मिलेगा 84 देज का जिसमें कि आप unlimited calls कर स इसके अलावा आपको मिलेगा 1.5 GB data per day के इसाब से तो अगला जो रिचार्च प्लान था वो था हमारा 499 रुपीज का एर्टल में जिसमें हमें वेल्टी मिलता था 82 देज का और इसमें हमें unlimited calls, 100 SMS per day और 2 GB का डाटा मिलता था तो इस रिचार्च प्लान को फिलाल बढ़ा क कर दिया गया है 698 रुपीज का मतलब कि लग करीब 700 रुपए का रिचार्च कर दिया गया है 500 रुपए वाले रिचार्च को 700 रुपए हो चुका है मतलब कि जो 499 रुपीज का रिचार्च था वो हो चुका है फिलाल 698 रुपीज का और इसका जो वेल्टी होगा वो 84 दिया जाता था और इसमें हमें एक साल अनलिमिटेड कॉलिंग दिया जाता था इसके अलावा 3600 SMS दिया जाता था और 12GB डाटा दिया जाता था एक साल के लिए और अब यह रिचार्ज प्लान जो है वो बढ़के हो चुका है 1498 रुपए मतलब कहां यह था एक हजार के अब हो चुका है 1498 रुपए मतलब कि डारेट 500 रुपए इंक्रीज कर दिया गया है और 500 रुपए बढ़ाने के बाद इस रिचार्ज प्लान का जो वैलरेडिटी है वो हमें दिया जाता है 365 दिन मतलब कि अगर आप 1498 का रिचार्ज करते हो तो इसमें आपको एक साल का वैलरेटी मिलेगा मतलब कि 365 दिन का वैलरेटी मिलेगा जिसमें कि आपको unlimited calls दिया जाएगा और 24 जिवी का डाटा दिया जाएगा अगला जो रिचार्ज प्लान है आटल में जो की था 1699 रुपए का उसमें भी हमें एक साल का वैलरेटी दिया जाता था मतलब कि 365 दिन का वैलरेटी दिया जाता था जिसमें कि हमें unlimited calls दिया जाता था एक सो SMS पर दिया जाएगा और 1.5 GB डाटा पर दिया जाएगा मतलब कि आप समझ लो कि 16 सो नहीं यार 17 सो रुपए का जो फिलाल रिचार्ज प्लान था वो हो चुका है अब 24 सो रुपए का और 24 सो में आपको मिलेगा कितना एक साल का डाटा मिलेगा मतलब कि एक साल का unlimited call मिलेगा 1.5 GB का डाटा मिलेगा और 100 SMS पर दिया तो रिचार्ज प्लान जो है वो एटल में काफी ज्यादा महाँगा हो चुका है और भाई एकलावता एटल नहीं है आप बात करते हैं आईडिया और Vodafone के नए रिचार्ज प्लान के बारे में तो आईडिया और Vodafone जो है वो टाइप हो चुके हैं मतलब कि बस बेस्ट फ्रेंड बन चुके हैं और उन्हें उन्हें भी अपना नया रिचार्ज प्लान जो है वो लांच कर दिया है और इनका जो कॉम्बो रिचार्ज है जो कि ए 49 रुपीज का टॉक टाइम मिलेगा मत इसके अलावा आपको 2-7B का डाटा मिलेगा और इन दोनों रिचार्ज प्लान का जो वैलिटी है वो 28 डेस का होगा अब जो रिचार्ज प्लान के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ वो 28 डेस वाले हैं और इनमें जो पहला रिचार्ज प्लान है वो 149 रुपीज का ह जिसमें आपको unlimited calls दिया जाएगा, 2 GB data दिया जाएगा, 300 SMS दिया जाएगा और इसका validity जो है वो 28 days का होगा इसके लाव अगले रचार्च प्लान के और बढ़ते हैं जो कि है 249 रुपीज का जिसमें हमें unlimited calls दिया जाएगा, 1.5 GB का data per day दिया जाएगा 100 SMS per day दिया जाएगा और इसका validity रहेगा 28 दिन अगला रचार्च प्लान है 299 रुपीज का जिसमें कि हमें 2 GB का data दिया जाएगा 100 SMS per day दिया जाएगा और 28 दिनों का validity होगा इसमें 2 GB data per day दिया जाएगा यहाँ पर notice करना बाई और यह सारे बढ़े हुए recharge plan है समझे यह notice करना 299 मतलब कि 300 रुपए में पहले क्या मिलता था हमे 84 days का वेलटी मिलता था मगर आपके वल 28 days का मिल रहा तो notice करने वाली बात है अगले recharge plan के तरफ बढ़ते हैं जो कि 399 24 days वेलटी वाले recharge plans के बारे में तो 84 days का अगर आपको recharge कराना है Vodafone में या फिर Idea में तो है वो recharge plan बढ़े में है 379 रुपीज का अगर आप 379 रुपीज का recharge करते हो तो इसमें आपको unlimited calls दिया जाएगा तो 6 GB data सिर्फ 6 GB data दिया जाएगा और इसमें आपको 1000 SMS दिया जाएग 84 days तक यूज करने से कोई नहीं ना काफी जादा महुत ज्यादा दे दिया डाटा इतना महाँ इतना सारा डाटा हम करेंगे क्या अगले recharge plan की तरफ बढ़ते हैं अगला जो recharge plan है वह 599 रुपीज का जिसमें हमें unlimited calls दिया जाता है 1.5 GB data per day दिया जाएगा 100 SMS per day दिया जाएग एक सो SMS दिया जाएगा पर day का और इसका वैलेटी होगा 24 days का इसी के साथ मेरा friend call करा है तो एक मिनट लाइन पे रहो का हो लो बेर काट दिया यार मतलब recharge बड़ा कि ने miss call मार ने सुरू कर दिया का बल दे दुनियादार इन लोग का अब हम बात करते हैं एक साल वाले recharge plan के बारे में आईडिया और Vodafone का तो एक साल वैलेटी के लिए हमें recharge करना पड़ेगा 1499 रुपय के recharge से जिसमें हमें मिलेगा unlimited voice call और 24 GB का data दिया जाएगा 3600 SMS दिया जाएगा और इसका वैलेटी होगा 365 दिन मतलब कि आप समझ सकते हो एक साल के लिए हमें इस recharge plan में कितना मिलेगा सिर्फ 24 GB data और हमें पे कितना करना पड़ेगा 1500 रुपय में हमें सिर्फ 24 GB data मिलेगा वो भी एक साल के लिए 24 GB data तो हम एक महिने में खतम कर देते हैं बहुत कोई तो 15 दिनों में और बहुत कोई तो उससे भी पहले क्या करोगे यार क्या होगा इस दुनिया का दुनिया खतम होने वाला है अगले जो रिचार्ज प्लान है वो है 2399 रुपय का इसमें हमें unlimited calls दिया जाता है एक साल के लिए 1.5 GB data दिया जाएगा पर डे एक साल के लिए इसके अलावा 100 SMS पर डे दिया जाएगा तो आपको पता ही है 365 दिन का होगा 365 दिन का वैलिटी मतलब कि 1.5 GB data अगर आपको एक साल के लिए तो आपको रिचार्ज कराना पड़ेगा 2400 रुपय मतलब कि 2399 रुपय मतलब कि दुनिया का ताम एक और रिचार्ज प्लान है आइडिया और वोड़ेफोन में जो कि 19 रुपय के इसमें मैं unlimited call दिया जागा दो दिन का वैलिटी है और 1500 MB का data दिया जागा 100 SMS दिया जाएगा तो करो अगर करना चाहते हो दो दिन लेकिन क्या करोगे यार 1500 MB data का तो बस भाई यह था Ethereum Idea Vodafone के recharge plans के बारे में तो Idea और Vodafone का recharge plans एनका तो same ही रहेगा लेकिन yl paid arbital का recharge plans के बारे में आपको पता चल गया लेकिन अब आपके दिमाग में question आसकता है या जी यो का recharge plans कहा गया तो जीयों का भी नहीं प्लान जो हो यह पुछ ही तक आ ही जाएगा तो अगर आपको अनलिमिटेड वैलिटी चाहिए इसी प्राइज में तो अभी जितने सारे हो सके वाउचर बना लो मतलब कि अगर आपका रिचार्च नहीं भी खतम हुआ है तो रिचार्च पर रिचार्च प को सबस्क्राइब करना की यह सारे वाइव यह रिच प्लांच के बारे में आप किसे जिम्यवार मांते हो एव निचे कमेंट करका बताना वेडियot वेडियो कशांव कर देना चैनल को सबस्क्राइब हो आले